Hello students, good evening to all of you and welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है। जल्दी से ही सभी session से जुड़ जाइएगा, साथ ही session को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा कि भाई वह सभी भी क्लास से यहाँ पर जुड़ जाएं, ठीक है। और एक बार सभी कमेंट्स करके मुझे बता दीजिएगा कि भाई सभी चीज़ें सही हैं, सो फिर हम लोग क्लास को यहाँ पर स्टार्ट करते हुए चल लेते हैं। चलिए एक बार सभी मुझे कमेंट्स करके बता दीजिएगा कि सभी चीज़ें सही हैं, यानी कि आप लोगों को अगर वॉइस वगैरह क्लियर है सो session को फिर स्टार्ट करते हुए चल लेते हैं। चलिए ओके, एक मिनट रुकिएगा, क्लास को ज़रा शेयर कर देते हैं ताकि बाकी सभी क्लास स्टूडेंट्स भी session से यहाँ पर जुड़ जाएं, ठीक है। चलिए सो वॉइस वगैरह सभी को क्लियर है तो कर लेते हैं अपने क्वेश्चंस की शुरुआत हम लोग, जिसमें कि आप सभी लोग अपना आंसर करना यहाँ पर स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। इसके साथ ही सुबह की करंट अफेयर की क्लास जिन्होंने नहीं की है वो सुबह की करंट अफेयर की क्लास को भी यहाँ पर कवर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और अब आप लोगों को यहाँ पर आंसर करते हुए बताना है कि क्या अपना आंसर जो कि है यहाँ पर हमारा बनेगा। चलिए बताएंगे सभी क्वेश्चन में कि आंसर करके कि भाई हमारा जो आंसर है यह है अपना यहाँ पर क्या जाएगा। चलिए एक मिनट के आप लोगों के कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं। चलिए ओके, सो आंसर करेंगे यहाँ पे। सबसे पहला क्वेश्चन है कि भाई उर्वरकों में क्रांति का संबंध किस रंग से है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा जी, बताएंगे भाई सभी के सभी आंसर करके कि क्या आप लोगों का जो कि आंसर है वह यहाँ पर बनेगा। चलिए बताइए। देखो अगर हम गुलाबी क्रांति की बात कर लेते हैं तो यह झींगा मछली के उत्पादन से यहाँ पर संबंधित है। क्या हो जाएगा, झींगा मछली के उत्पादन से यह संबंधित है। क्या हो जाएगा कि भाई यह झींगा मछली, झींगा मछली के उत्पादन से जो कि है यह यहाँ पर संबंधित है। और अगर हम गोल्ड रिवॉल्यूशन की बात कर लेते हैं, गोल्ड गोल्ड नहीं है बल्कि गोल्डन रिवॉल्यूशन है, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, स्वर्णिम क्रांति। गोल्डन रिवॉल्यूशन की बात कर लेते हैं तो यह आपका हॉर्टिकल्चर, क्या हो जाएगा, हॉर्टिकल्चर यानी कि बागवानी से, क्या हो जाएगा, बागवानी से यहाँ पर संबंधित है। और अगर हम बात कर लेते हैं आ, किसके बारे में, अगर हम काला यानी कि ब्लैक रिवॉल्यूशन की बात कर लेते हैं तो पेट्रोलियम से यह संबंधित है। साथ ही अगर हम यहाँ पे फर्टिलाइजर रिवॉल्यूशन की बात करेंगे सो यह है धूसर, क्या हो जाएगा, अगर इसकी बात करेंगे उर्वरक की क्रांति की तो इसे ग्रे क्या हो जाएगा यहाँ पर धूसर क्रांति के नाम से जाना जाता है, यानी कि ग्रे रिवॉल्यूशन के नाम से जाना जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पर द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है कि क्या हमारा आंसर यहाँ पे बनेगा। एनीमिया मुख्य रूप से डैश के कारण होता है, किसके कारण होता है ये आपको बताना है। ओके आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा। एनीमिया की अगर बात कर लेते हैं तो एनीमिया जो कि डिसीज है यह किसकी वजह से होती है, बताएंगे क्या हो जाएगा, बताइएगा। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं यह किसकी कमी की वजह से होता है, तो यह आयरन की कमी की वजह से यहाँ पर होता है। आयरन की कमी जब शरीर में हो जाती है तो इसका अर्थ क्या होता है कि हमारा जो कि ब्लड है, ब्लड में आरबीसी या हीमोग्लोबिन की जो कि मात्रा है इसकी कमी हो गई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे एनीमिया रोग हो जाता है। द नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन हमारा, यहाँ पे आंसर करेंगे आप सभी, क्या हो जाएगा बताइएगा कि टाइटन निम्नलिखित में से किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है। चलिए बताइएगा क्या हो जाएगा। टाइटन की बात कर लेते हैं तो भाई यह है किस ग्रह का हमारा उपग्रह है, ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। चलिए क्वेश्चन में आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा बताइए। चलिए क्या अपना आंसर जो कि है यहाँ पर हमारा रहेगा बताइए। ओके रंजे, अच्छा आप लोग स्लो ही आंसर कर रहे हो या आप लोगों के आंसर आ ही नहीं रहे हैं? ओके अर्पित, चलिए देखते हैं, चलिए क्या हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, सैटर्न, क्या हो जाएगा कि भाई यह सैटर्न के प्राकृतिक यानी कि नेचुरल सैटेलाइट के लिए जाना जाता है। सैटर्न की बात कर लेते हैं तो यह है जुपिटर के बाद जो कि ग्रह पड़ता है क्रम से सूर्य से डिस्टेंस में, तो उसमें यहाँ पर सैटर्न में आता है। इसके साथ ही टाइटन की बात करेंगे तो हमारे सौरमंडल में, हमारे सौरमंडल में, हमारे सोलर सिस्टम में यह है सेकंड लार्जेस्ट, क्या हो जाएगा, second largest natural, second largest natural satellite के लिए यह जाना जाता है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। और अगर हमारे सोलर सिस्टम में हम सबसे बड़ी की बात करें कि लार्जेस्ट नेचुरल सैटेलाइट कौन सी है, तो कोई बताएगा कि लार्जेस्ट नेचुरल सैटेलाइट कौन सी है, बताइए जल्दी से, कोई बताएगा। सो यह है गैनीमीड, क्या हो जाएगा, गैनीमीड। गैनीमीड जो कि है यह है जुपिटर की, जो कि क्या हो जाएगा कि भाई यह है बृहस्पति की एक नेचुरल सैटेलाइट है, यह हमारे सौरमंडल की सबसे बड़ी नेचुरल सैटेलाइट के लिए जानी जाती है। चलिए द नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे बताएंगे कि व्हाट वेट रन एंड क्या हो जाएगा, what went wrong and why. Answer कीजिएगा कि ये जो बुक है यह किसके द्वारा यहाँ पर लिखी गई है, ये आप लोगों को आंसर करके बताना है।
आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा? ये जो किताब है यह किसके द्वारा लिखी हुई है? आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, किसके द्वारा, क्या हो जाएगा? तो यह भारत की सबसे पहली जो कि यहाँ पर आईपीएस महिला है, सबसे पहली हमारे देश की आईपीएस महिला जो कि कौन है? किरण बेदी। तो किरण बेदी के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है, क्या हो जाएगा? किरण बेदी के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं हम सभी। आंसर करेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा, बताएंगे सभी कि मनुष्य को चंद्रमा पर ले जाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान कौन सा था, बताइए। ओके चलिए सुधीर, ओके बाकी सभी भी आंसर करेंगे फटाफट से। क्या हो जाएगा यहाँ पर कि भाई मानव को चंद्रमा पर लेकर के जाने वाला सबसे पहला मिशन कौन सा था? और सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मानव मिशन पर जो कि सबसे पहली बार पहुंचे थे, पहला कदम उन्होंने रखा था, यह 20 जुलाई की बात है, 20 जुलाई 1969 में। और इसमें कौन था? यह थे सबसे पहले व्यक्ति की अगर बात करेंगे तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग। क्या हो जाएगा? नील आर्मस्ट्रॉन्ग सबसे पहला व्यक्ति जिसने कि चंद्रमा पर कदम यहाँ पर रखा था। ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं तो ये लोग अपोलो 11 से, क्या हो जाएगा, अपोलो 11 से जो कि है यहाँ पर गए थे। ठीक है, इसके साथ ही सबसे पहला व्यक्ति नील आर्मस्ट्रॉन्ग रहा है। दूसरे व्यक्ति की बात करेंगे सो यह कौन सा रहा था? यह था बज एल्ड्रीन। बज एल्ड्रीन जो कि है यह दूसरा व्यक्ति था जो कि इनका ही साथी था चंद्रमा पर उतरने वाला। ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। ये आप लोगों को बताना है आंसर में क्या हो जाएगा हमारे क्वेश्चन में कि भाई शुक्र ग्रह किस दिशा में घूर्णन करता है, बताइए। जो कि शुक्र ग्रह है यह किस दिशा में घूर्णन करता है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए चलिए बताएंगे क्या आंसर रहेगा यहाँ पे। शुक्र यानी कि वीनस जो कि है यह रोटेट करता है कौन सी डायरेक्शन में? अगर हम इसकी बात कर लेते हैं तो शुक्र जो कि है यह पूर्व से पश्चिम की ओर रोटेट करता है। बाकी सभी जो प्लानिट है ना, सिर्फ किसको छोड़ करके, सिर्फ यहाँ पर अरुण को छोड़ करके, ठीक है, इनको छोड़ करके सिर्फ बाकी जो कि यहाँ पर छह प्लानिट हैं, जो कि छह प्लानिट आ जाते हैं हमारे सोलर सिस्टम में, यह वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करते हैं। क्या हो जाएगा? पूर्व से पश्चिम। हमारी पृथ्वी भी यहाँ पर वेस्ट टू ईस्ट, हमें दिखता है कि पूर्व से सूरज का उदय हो रहा है, बट एक्चुअल में जो हमारी पृथ्वी है वह भी वेस्ट टू ईस्ट यानी कि पश्चिम से पूर्व की ओर यहाँ पर रोटेट करती है। साथ ही अगर हम शुक्र की बात करेंगे तो हमारे सोलर सिस्टम में यह हॉटेस्ट प्लानिट के लिए जाना जाता है, यानी कि सबसे गर्म ग्रह के लिए। इसके साथ ही यह सबसे धीमे, क्या हो जाएगा, यह सबसे धीमी गति के साथ में गति के साथ रोटेट करता है, ये बात भी याद रखिएगा। क्या हो जाएगा? सबसे धीमी गति के साथ में यह रोटेट करता है बाकी सभी ग्रह के कंपेयर में, ठीक है, याद रखिएगा। इसके साथ ही इसके टेम्परेचर की बात करेंगे तो 450 डिग्री सेल्सियस तक सबसे ज़्यादा टेम्परेचर इसका देखने के लिए मिलता है, ठीक है। ये जो रोटेट करता है यहाँ पर, ठीक है, जो कि यहाँ पर यह रोटेट करता है, इसकी अपनी घूर्णन की जो समय सीमा है यह कुछ यहाँ पर 243 डेज की यहाँ पर रहती है। घूर्णन समझ रहे हैं, रोटेट। इसके अगर रोटेट की बात करेंगे तो यह 243 डेज में यह रोटेट करता है और जो परिक्रमा करता है रोटेशन मतलब चारों तरफ जो कि परिक्रमा करता है सूरज के, उसमें यह 224.7 दिन यहाँ पर लगाता है सूरज के चारों ओर परिक्रमा करने में। इसके साथ ही इसका जो कि आकार है वह आ, कुछ पृथ्वी की तरह ही दिखाई पड़ता है, इसीलिए इसे पृथ्वी की ट्विन सिस्टर कहा जाता है। इसके साथ ही इसे मॉर्निंग एंड इवनिंग का स्टार भी कहा जाता है। और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा गैस देखने के लिए मिलती है वेनस पर वह है कार्बन डाइऑक्साइड। क्या हो जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है वह वीनस में सबसे ज़्यादा है। The next अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे बताइएगा आप लोग कि आंसर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा कि भाई भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है, बताइए क्या हो जाएगा। इनमें से यह कौन सा आर्टिकल है जो कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यहाँ पर देता है, बताएंगे। चलिए ओके, स्वाधीन तो यहाँ से सर्टिफिकेट बन जाएगा, हाँ क्लास से, ये बताओ। चलिए बच्चों सेशन को भी लाइक कर दीजिएगा सभी के सभी, ठीक है जी बिल्कुल। क्या हो जाएगा तो ये आ जाता है आपका आर्टिकल 19। क्या हो जाएगा? आर्टिकल 19, जो कि हमें फ्रीडम टू स्पीच देता है। और इसकी बात करेंगे सो राइट टू लाइफ, क्या हो जाएगा? राइट टू लाइफ की यह हमें स्वतंत्रता देता है। इसके साथ ही अगर आर्टिकल हम लोग 20 की बात कर लेते हैं तो आर्टिकल 20, ओके आशुत, आर्टिकल 20 की बात कर लेते हैं तो यह किसी गिरफ्तार व्यक्ति के जो कि अधिकारों की यहाँ पर सुरक्षा है उससे यहाँ पर यह संबंधित है, ठीक है, याद रखिएगा। और अगर हम यहाँ पर बात करें आर्टिकल 22 की, क्या हो जाएगा? आर्टिकल 22, आर्टिकल 22 की बात करेंगे तो किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन, उसके जीवन और उसकी इंडिपेंडेंस यानी कि उसकी स्वतंत्रता, उसकी इंडिपेंडेंस यानी कि स्वतंत्रता से वंचित नहीं कर सकते हैं। क्या हो जाएगा? वंचित नहीं कर सकते हैं, वंचित नहीं कर सकते हैं, ठीक है, ये बात आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आंसर करना है आप लोगों को कि अगर हम सिखों के पांचवें गुरु की बात कर लेते हैं सो यह कौन रहे हैं, चलिए भाई पढ़ाई कीजिए, यहाँ पे बताएंगे अगर हम सिख धर्म के पांचवें गुरु की बात कर लेते हैं तो क्या यहाँ पे आपका आंसर रहेगा। चलिए बताएंगे सभी के सभी। चलिए मैं नाम लिख देती हूँ यहाँ पर। सबसे पहले सिख धर्म के अगर हम गुरु की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले जो कि हुए हैं यह कौन हुए हैं? गुरु नानक। गुरु नानक हुए हैं, गुरु नानक देव, जिन्होंने कि सिख धर्म की स्थापना यहाँ पर की है। दूसरे नंबर पर हुए हैं गुरु अंगद, क्या हो जाएगा? गुरु अंगद देव हुए हैं, ठीक है। तीसरे नंबर की बात करेंगे सो गुरु अमरदास, गुरु अमरदास क्या हो जाएगा? गुरु अमरदास साहिब जो कि है यह हुए हैं, ठीक है। फोर्थ नंबर की बात कर लेते हैं तो गुरु रामदास, क्या हो जाएगा? गुरु रामदास यहाँ पर हुए हैं। पांचवें नंबर की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? गुरु अर्जुन दास, गुरु अर्जुन देव, सॉरी गुरु अर्जुन देव हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इसके साथ ही अगर आप सिक्स्थ नंबर की बात करेंगे तो यह है गुरु हरगोबिंद सिंह, गुरु हरगोबिंद सिंह, ठीक है, याद रखिए क्या हो जाएगा? गुरु हरगोबिंद सिंह जो कि हैं यहाँ पर यह रहे हैं, ठीक है, क्लियर है यहाँ पर। और अगर सातवें नंबर की बात करेंगे तो गुरु हर राय, गुरु हर राय यहाँ पर है, ठीक है। आठवें नंबर की बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा? आठवें नंबर के हैं गुरु हर किशन, गुरु हर किशन जो कि है यह आठवें नंबर के हैं। और यहाँ पर नौवें नंबर की बात करेंगे तो गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर हैं, ठीक है। और बीसवें नंबर की गुरु की अगर बात, सॉरी दसवें नंबर की अगर बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह है, ठीक है। इसके बाद गुरु की जो पदवी थी यह गुरु ग्रंथ साहिब को दे दी गई थी, जो कि सिख धर्म की पवित्र पुस्तक है, ठीक है। क्या हो जाएगा? जो कि सिख धर्म की पवित्र पुस्तक है, तो गुरु की पदवी जो की है उसके बाद किसे दे दी गई थी यहाँ पर? गुरु ग्रंथ साहिब को दे दी गई थी गुरु गोविंद सिंह के बाद। The next है हमारा अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है, आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइएगा कि भारत और भूटान के बीच की सीमा डैश भारतीय राज्यों से मिलती है। बताएंगे कि किस आ, कितने राज्यों से मिलती है भूटान की सीमा, ये आप लोगों को बताना है। इसके साथ ही अगर हम भूटान से बात करें तो भूटान से भारत जो सीमा साझा करता है बॉर्डर, वो कितना होता है बॉर्डर? छह हजार नौ सौ सॉरी छह सौ छह सौ निन्यानवे किलोमीटर का, 699 किलोमीटर की सीमा हम लोग साझा करते हैं। और सेकंड नंबर पर सेकंड नंबर पर सबसे कम सबसे कम बॉर्डर हम भूटान के साथ में ही साझा करते हैं, क्योंकि अगर सिर्फ सबसे कम की बात करें कि सबसे छोटी सबसे छोटा इंटरनेशनल बॉर्डर हम किसके साथ में बनाते हैं, तो हम अफगानिस्तान के साथ में बनाते हैं 106 किलोमीटर का, ये सबसे कम है, ठीक है। ज्यादा की बात करें तो सबसे ज़्यादा पर आ जाते हैं, सबसे ज़्यादा हम किसके साथ में बॉर्डर साझा करते हैं? तो सबसे ज़्यादा हम लोग साझा करते हैं बांग्लादेश के साथ में। बांग्लादेश की बात करेंगे तो लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर का बॉर्डर है। दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा किसके साथ में? चाइना के साथ में साझा करते हैं, जो कि तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर, three thousand four hundred eighty eight kilometre का है। इसके साथ तीसरे नंबर पर है यहाँ पर पाकिस्तान, जिसके साथ में three three thousand three hundred twenty three kilometre का बॉर्डर शेयर करते हैं। फोर्थ नंबर पर यहाँ पर नेपाल के साथ में करते हैं, नेपाल के साथ में one thousand seven hundred fifty one kilometre का बॉर्डर शेयर करते हैं। फिफ्थ नंबर पर है यहाँ पर म्यांमार, क्या हो जाएगा? म्यांमार की बात कर लेते हैं, one thousand six hundred forty three kilometre का बॉर्डर शेयर करते हैं। सिक्स्थ नंबर पर फिर भूटान आ जाता है, ठीक है, और सेवन्थ नंबर पर आ जाता है अफगानिस्तान, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं क्या हो जाएगा। तो चार राज्यों से यह सीमा साझा करता है, और वो चार राज्य कौन कौन से हैं कोई मुझे बताएगा? वो भाई चार राज्य कौन कौन से हैं कोई बताएगा? हम्म धर्मवीर, ओके, बाकी सभी बताइए। चलिए चार राज्यों की अगर बात करेंगे तो वह चार राज्य कौन कौन से हैं जिससे कि सीमा यहाँ पर साझा करते हैं। चलिए जरा देखते हैं, यहाँ पर हम लोग एक काम कर लेते हैं, मैप में यहाँ पर देखते हैं। देखिए देखिएगा यहाँ पर जो है ये जो लोकेशन आ जाती है, दूसरा कलर यूज करते हैं। चलिए ये वाला देखिएगा, ये जो हिस्सा है यहाँ पर यह है भूटान वाला, क्या हो जाएगा? भूटान देश का है, ठीक है। अब भूटान देश की बात करेंगे तो इससे यहाँ पर तो सिक्किम राज्य, क्या हो जाएगा? सिक्किम राज्य इससे अपनी सीमा साझा कर रहा है, और यहाँ से पश्चिम बंगाल इससे अपनी सीमा साझा कर रहा है, ठीक है। और फिर यहाँ से असम राज्य, क्या हो जाएगा? असम राज्य इससे अपनी सीमा को साझा कर रहा है, और यहाँ से अरुणाचल प्रदेश, ये रहा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो ये अरुणाचल प्रदेश इससे सीमा साझा कर रहा है, तो ये हो जाएगा अपना चार, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर अब आंसर कीजिएगा आप सभी, क्या यहाँ पे आपका जो आंसर है वह यहाँ पर बनेगा। चलिए क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय अपने निर्णयों या आदेशों की समीक्षा कर सकता है? कि कभी कोई डिसीजन अगर यहाँ पर गलत दिया गया है तो उसके ऊपर पुनः रिव्यू कर सकते हैं। तो इसके लिए कौन सा यहाँ पर संशोधन है, आंसर कीजिएगा। चलिए ओके, चलिए भाई अर्जुन, चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पे क्वेश्चन में, और सभी के सभी सेशन को लाइक करते रहिएगा, ठीक है। चलिए, और बाकी कल सुबह सात बजे की क्लास में आप लोगों का वीकली रिवीजन रहेगा करंट अफेयर की क्लास में, तो करंट अफेयर की क्लास को भी कवर कर लिया करो। इसमें ध्यान रखिएगा कि ये आ जाएगा आप लोगों का आर्टिकल 137। अगर हम सर्वोच्च न्यायालय के गठन की बात करें तो इसके फॉर्मेशन से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल फोर जो कि है यह है सर्वोच्च न्यायालय के फॉर्मेशन से ही यानी कि गठन से ही संबंधित है। ठीक है, चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे आप लोगों को बताना है क्या होगा आपका आंसर। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के पारित होने के बाद अब छह मौलिक अधिकार हैं, बताइए इनमें से कौन सा ये अमेंडमेंट हुआ था जिसके बाद हमारे जो मौलिक अधिकार हो गए हैं यह कितने छह हो गए हैं, आंसर कीजिएगा। वैसे अगर हम अपने फंडामेंटल राइट्स की बात कर लेते हैं तो कितने हैं हमारे मौलिक अधिकार, टोटल छह है, है ना। क्या हो जाएगा, कितने हैं, छह अधिकार हैं। और ये हमने अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किए हैं, अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किए हुए हैं। और साथ ही जो कि फोर्टी फोर्थ नंबर का अमेंडमेंट हुआ था 1978 के तहत में, 1978 के तहत में हुआ था, इसके तहत में हमारे फंडामेंटल राइट्स को ऐड किया गया था। ठीक है, अगर फंडामेंटल ड्यूटीज की बात की जाएगी तो इन्हें फोर्टी सेकेंड नंबर के अमेंडमेंट के तहत में ऐड किया गया था 1976 में। चलिए दोनों के बारे में जरा याद रखिएगा आप सभी। चलिए फिर अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पंडित नेहरू द्वारा तैयार किए गए और पेश किए गए उद्देश्य प्रस्तावों पर आधारित है, बताएंगे क्या हो जाएगा सभी के सभी क्वेश्चन में। जी बिल्कुल आंसर करेंगे सभी के सभी। क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा, क्या हो जाएगा, तो यह है प्रस्तावना, जिसे कि उद्देश्य उद्देश्य प्रस्ताव या उद्देश्य का कहा गया था। क्या हो जाएगा, यह प्रिम्बल है। क्या हो जाएगा, प्रिम्बल। ठीक है, प्रस्त, प्रस्तावना यानी कि हमारी जो कि प्रिम्बल है। ठीक है, चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। इसमें आप लोगों को आंसर करके बताना है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली है ना, यहाँ पर public distribution system, public distribution system become a permanent plan. ठीक है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली किस पंचवर्षीय योजना से एक स्थायी योजना बन गई, बताएंगे आंसर करके सभी क्या हो जाएगा। किस वर्ष में यह एक स्थायी योजना जो कि है यह बन गई थी, बताएंगे क्या हो जाएगा। चलिए पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, पीडीएस की जो शुरुआत है यह 1947 में की गई थी और इसकी जो शुरुआत है यह केंद्र और राज्यों दोनों ने मिलकर के ही की थी। केंद्र और राज्य दोनों की सरकारों ने मिलकर के जो कि है इसकी शुरुआत यहाँ पर की थी और यह एक स्थायी योजना बन गई थी सेवंथ फाइव ईयर प्लान के समय में। सातवीं जो कि पंचवर्षीय योजना यहाँ पर रही थी, है ना, इसके बाद इसे एक स्थायी योजना यहाँ पर बना दिया गया था। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा कि भाई गन्ने के उचित एवं लाभकारी मूल्य को कौन मंजूरी देता है, आंसर करेंगे क्या हो जाएगा। चलिए क्या आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। चलिए बताएंगे सभी क्या हो जाएगा।
चलिए जी विराट, ओके। चलिए हम्म बिल्कुल क्या हो जाएगा, सो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि भाई आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति के द्वारा इसे मंजूरी दी जाती है। क्या रहेगा कि भाई आर्थिक मामलों की जो कि कैबिनेट समिति होती है उनके द्वारा यहाँ पर मंजूरी दी जाती है। चलिए द नेक्स्ट है हमारा अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। गदर पार्टी का जो कि मुख्यालय है यह कहाँ पर स्थित है? क्लास में ना पढ़ने पर फोकस किया करो, इधर उधर की बातों की जगह पर। चलिए आंसर करेंगे क्या हो जाएगा। चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा। देखिए गदर पार्टी की बात कर लेते हैं तो इसकी जो स्थापना है यह 1913 में 1913 में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में यहाँ पर की गई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है यह है सैन फ्रांसिस्को में यहाँ पर बनाया गया था। साथ ही इसके संस्थापक की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, लाला हरदयाल, लाला हरदयाल, लाला हरदयाल सिंह जो की है यह इसके फाउंडर यहाँ पर रहे हैं। इसके साथ ही संत बाबा, क्या हो जाएगा, संत बाबा वासाखा, वासाखा जो कि है यह भी इसके फाउंडर में से एक रहे हैं। इनके फाउंडर की बात करें गदर क्रांतिकारी जो कि यहाँ पर रहे थे, एक से ज़्यादा फाउंडर थे बट ज़्यादातर लाला हरदयाल सिंह का ही नाम आप लोगों को क्वेश्चन में दिया जाता है। तो ये पंजाब के अप्रवासी थे, ठीक है, जो कि नॉर्थ अमेरिका में 1904 में आकर के बसे थे। क्या हो जाएगा, जो कि नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट है इसके पश्चिमी तट पर आकर के यह बसे थे, ठीक है। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, यहाँ पे आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने दिल्ली में सेंट्रल असेंबली के अंदर बम कब फेंका था, बताइएगा क्या हो जाएगा। सभी के सभी आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा। बम जो कि है यह है कब फेंका था, ये आप लोगों को बताना है। चलिए 8 अप्रैल 1929 में, बिल्कुल। इनका जो उद्देश्य था यह है वहां के लोगों को एक तरह से डराना था, ठीक है, जो कि वहां के कानून है उन कानून के विरोध में दमन करना था और भारत की स्वतंत्रता की ओर लोगों का ध्यान खींचना था कि भाई हम लोग अगर चाहें तो एक सशस्त्रों के साथ में भी अपनी स्वतंत्रता ले सकते हैं। तो इसमें यहाँ पर जो कि है बटुकेश्वर भगत सिंह, यह बम फेंकने के बाद वहां पर रुके रही बल्कि भागे नहीं, और इसके चलते ही इन्हें पकड़ लिया गया था। चलिए, हाँ बिल्कुल रिकॉर्डिंग क्लास ही चल रही है, ठीक है। ये जो आईडी है ना, ये क्लास में यही पता करने आते हैं कि क्लास रिकॉर्डेड चल रही है या लाइव चल रही है। उसके बाद फिर इनकी ड्यूटी पढ़ना नहीं है, सबको इन्फॉर्म करना है, ठीक है। और अगर लाइव नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उसमें तो क्वेश्चंस कराए नहीं जाते हैं, है ना।
उसमें थोड़ी ना पढ़ाया जाता है। कुछ क्लासेस होती हैं, करंट अफेयर है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उसमें थोड़ी ना आप लोग रिकॉर्डेड क्लास लेते हो, उससे थोड़ी ना आप लोग पढ़ाई करते हो। जो बच्चे क्लास हो जाने के बाद बाद में देखते हैं तो वो तो बेवकूफ़ है, लाइव देखनी चाहिए। चलिए, कुछ लोगों को काम ना पढ़ना नहीं होता है, बस आकर के वो होता ना, देखा ना कि मोहल्ले में कुछ आंटियां होती हैं कि अपने घर में चाहे कितनी भसड़ चल रही हो उससे उनका मतलब नहीं होता, मोहल्ले में क्या चल रहा है उसके बारे में जानकारी रखेंगे। ये हरकतें ना छोड़ दो, पढ़ाई पर फोकस करो। आज़ादी से पहले अनौपचारिक रूप से पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया था, ये आप लोगों को बताना है। चलिए आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा। चलिए आंसर कीजिएगा। देखिए इस बार की बात कर लेते हैं तो 2024 में 2024 में हमारा ट्वेंटी छब्बीस यानी कि 26 जनवरी को हमारा सेवेंटी फिफ्थ नंबर का REPUBLIC डे मनाया गया है। क्या हो जाएगा? REPUBLIC डे हमारा मनाया गया है। अब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो 26 नवंबर 1949 को ही बन करके तैयार हो गया था, ठीक है, और इसी दिन हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन अपना लिया था, अपनाया गया था इसी दिन। लेकिन जो हमने लागू किया वो लागू 26 जनवरी को ही क्यों किया था? क्योंकि ये बात है 1929 की, 1929 की बात है कि लाहौर अधिवेशन हुआ था, लाहौर अधिवेशन हुआ था और इस समय अध्यक्ष रहे थे जवाहरलाल नेहरू। और यहाँ पर पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज प्राप्त करने के लिए ये जो प्रस्ताव था यह पारित किया गया था कि भाई हम लोग पूर्ण स्वराज लेकर के ही रहेंगे, क्योंकि उस समय अंग्रेज पूर्ण स्वराज नहीं दे रहे थे, पूरा अधिकार भारतीयों के हाथ में नहीं दे रहे थे, बल्कि आधी अधूरी स्वतंत्रता दे रहे थे। तो जब यहाँ पर इन्होंने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित कर लिया, देन इसके बाद इन्होंने 26 जनवरी 1930 को, 26 जनवरी उन्नीस को, 1930 को जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के किनारे पर, रावी नदी के किनारे पर ध्वज को, राष्ट्रीय ध्वज को फहराते हुए पूर्ण स्वराज के नारे लगाए थे। तो चूंकि इस दिन हम लोगों ने पूर्ण स्वराज की मांग की थी और पूर्ण स्वराज को एक तरह से सेलिब्रेट भी किया था, मनाया भी था, इसीलिए हमने अपने संविधान को इस दिन की यादगार के रूप में हमने अपना संविधान इसी समय पर लागू किया, ठीक है। चलिए द नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन हमारा, यहाँ पे आप लोग आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा कि भाई अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था, बताइएगा। फ्री हिंदुस्तान जो कि न्यूज़पेपर है यह किस के द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया था, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। चलिए बताएंगे सभी के सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आपका।
चलिए देखिए, फ्री हिंदुस्तान, एक्चुअली ये मैं आप लोगों को बता देती हूँ, आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ ऐसी सोसाइटी, कुछ ऐसे न्यूज़पेपर हैं जो कि भारत से बाहर चल रहे थे। तो जो भारतीय थे जो दूसरे देशों में रह रहे थे वो भी भारत की स्वतंत्रता के लिए उन देशों में अनुग्रह कर रहे थे, ठीक है। वहां पर और भी जो भारतीय हैं उनसे अपील कर रहे थे कि आप भी आवाज उठाइए। साथ ही साथ वह भारत में जो दुराचार चल रहा था, जो किसानों के ऊपर अत्याचार हो रहे थे, उन्हें दर्शाने की कोशिश कर रहे थे लोगों को, जो बाकी वहां के लोग हैं, ताकि वो सभी भी भारत के फेवर में आए और इस तरह से ब्रिटेन पर जोर बने कि उन्हें भारत को स्वतंत्र कर देना चाहिए। अब इस न्यूज़पेपर की बात कर लेते हैं। ये जो न्यूज़पेपर है यह कैलिफोर्निया में चला था, कैलिफोर्निया में यह शुरू हुआ था। इस न्यूज़पेपर की बात करेंगे तो इस न्यूज़पेपर को 1907 में शुरू किया गया था और किसके द्वारा, तो भाई तारकनाथ दास के द्वारा। किसके द्वारा? तारकनाथ दास के द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया था। ये बात याद रखिएगा, ठीक है। लाला हरदयाल की बात कर लेते हैं तो इन्होंने गदर पार्टी, इन्होंने गदर पार्टी का गठन किया था, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को लास्ट में क्वेश्चन में कराया भी है। और इंडियन होम रूल सोसाइटी की बात कर लेते हैं, क्या हो जाएगा? इंडियन होम रूल एक सोसाइटी है, एक सोसाइटी की जो स्थापना है, इस सोसाइटी की जो स्थापना है यह श्याम जी कृष्ण के द्वारा की गई थी। श्याम जी कृष्ण के द्वारा यहाँ पर की गई थी और इसकी स्थापना इन्होंने लंदन में की थी, ठीक है। क्या हो जाएगा? लंदन में। गदर पार्टी के बारे में आप जानते ही हैं, यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के कैली सैन फ्रांसिस्को शहर में की गई थी इसकी स्थापना, ठीक है। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा कि भाई निम्नलिखित में से किसने शुद्धि आंदोलन शुरू किया? बताइए, शुद्धि आंदोलन जो कि है यह किस के द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया था, ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा यहाँ पर, किसके द्वारा यहाँ पर शुरू किया गया था। बिल्कुल क्या हो जाएगा, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा शुरू किया गया था। स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करें तो इन्हें भारत के मार्टिन लूथर के रूप में जाना जाता है, ठीक है। इन्हें अगर हम हिंदू धर्म की बात करें तो इन्हें हिंदू धर्म के मार्टिन, क्या हो जाएगा, मार्टिन लूथर के रूप में इनको जाना जाता है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, लूथर, मार्टिन लूथर के रूप में इन्हें जाना जाता है, जिसने कि उस समय पर, जिन्होंने कि उस समय पर 1875 में, ये ब्रिटिश भारत की बात है, इस समय पर इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी और इस आर्य समाज की स्थापना के तहत ही इन्होंने बैक टू वेदास, बैक टू वेदास यानी कि वेदों की ओर वापस लौटो का नारा इन्होंने दिया था। ठीक है, उस समय पर ज़्यादातर लोग जो कि है यह अपना धर्म परिवर्तित करके क्रिश्चियन बन रहे थे, क्योंकि जो यूरोप का जो कि धर्म था क्रिश्चियन, उसका प्रसार किया जा रहा था। तो सभी जो धर्म थे उन्होंने अपने धर्मों की रक्षा के लिए यहाँ पर अलग-अलग अभियान शुरू किए थे। साथ ही यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं तो इन्हें भारत का पितामह कहा जाता है, इन्हें भारत का पितामह कहा जाता है, ये बात भी आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। ठीक है, चलिए बाकी इसकी जो शुरुआत है शुद्धि आंदोलन की, यह है 1920 में यहाँ पर की गई थी स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ही। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर, भाई यहाँ पे आप लोग आंसर करके बताएंगे कि कोसा सिल्क जो एक भारतीय रेशम कीट एंथेरिया माइलिटा के कोरिया, को, कोया से प्राप्त होता है, निम्नलिखित में से किस राज्य से यह संबंधित है? आंसर कीजिएगा। चलिए क्या हो जाएगा कि भाई यह किस राज्य से यहाँ पर संबंधित है, ये आप लोगों को बताना है। कोसा रेशम की अगर बात करें तो क्या रहेगा, चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा। अगर हम एंथेरिया माइलिटा की बात कर लेते हैं, जिसे कि कोसा सिल्क कहा जाता है, कोसा रेशम, देखिए जो सिल्क वॉर्म होते हैं ना, सिल्क वॉर्म जिन्हें कि रेशम कीट कहा जाता है, तो जो कि रेशम कीट होते हैं इनके कोकून से यह प्राप्त होता है। क्या हो जाएगा, इनके कोकून से यह प्राप्त होता है। और इसकी अगर हम बात कर लेते हैं तो यह आपका छत्तीसगढ़ राज्य से यहाँ पर संबंधित है। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ राज्य के साथ साथ ही इसका जो उत्पादन है यह झारखंड में भी होता है और इसका उत्पादन पश्चिम बंगाल राज्य में भी किया जाता है। ठीक है, पश्चिम बंगाल राज्य में भी इसका उत्पादन किया जाता है इस कीट का। ठीक है, चलिए द नेक्स्ट में अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। यहाँ पे आंसर करेंगे सभी क्वेश्चन में क्या रहेगा आपका कि नासिक को भारत की डैश राजधानी के रूप में भी जाना जाता है, बताएंगे कौन सी राजधानी के रूप में भी जाना जाता है नासिक को। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पे बताइए, नासिक को क्या हो जाएगा? चलिए क्या हो जाएगा, शराब। क्या हो जाएगा, शराब। इसे नासिक की अगर बात कर लेते हैं तो नासिक को अल्कोहल कैपिटल ऑफ इंडिया के रूप में भी जाना जाता है। साथ ही नासिक को वैली वाइन भी कहा जाता है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, नासिक को वैली वैली वाइन के नाम से भी भाई यहाँ पर जाना जाता है। ठीक है, याद रखिएगा ये सभी की सभी चीजें। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा यहाँ पर कि भाई विशेष कृषि क्षेत्र यानी कि स्पेशल एग्रीकल्चर जोन स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य जो कि है यह कौन सा था, बताएंगे क्या हो जाएगा। पहला भारतीय राज्य जो कि है भाई यह कौन सा यहाँ पर रहा है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। चलिए जी बिल्कुल, नासिक में अंगूर की खेती भी सबसे ज़्यादा यहाँ पर होती है और नासिक में संतरों की भी खेती होती है। इवन संतरे के उत्पादन के लिए नासिक को जीआई टैग भी मिला हुआ है। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा यहाँ पे। चलिए चलिए बिल्कुल क्या हो जाएगा, तो यह है उत्तराखंड। इसका जो उद्देश्य है, स्पेशल एग्रीकल्चर की बात कर लेते हैं तो स्पेशल एग्रीकल्चर जो कि है यह अग्रणी बीजों के साथ में और इसके साथ ही जैविक खेती को बढ़ावा देते हुए अपने राज्य को ऑर्गेनिक फार्मिंग की ओर ले जाते हुए स्पेशल एग्रीकल्चर जोन को बना रहा है उत्तराखंड राज्य। ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आप लोगों का उत्तराखंड राज्य जो कि है यहाँ पर आप लोगों का सही आंसर जाएगा। The next है हमारा अगला क्वेश्चन यहाँ पे कि भारत भारत की किस जनगणना का नारा था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। आंसर करेंगे क्या हो जाएगा, हमारी जनगणना हमारा भविष्य जो कि है यह है आपको बताना है कि कौन सी जनगणना का नारा यह रहा है। आंसर करेंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा। चलिए जी बिल्कुल, चलिए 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 देखिएगा क्या हो जाएगा। तो यह है 2011। 2011 की बात कर लेते हैं तो 2011 में भारत की फिफ्टींथ नंबर की सेंसस यहाँ पर आयोजित हुई थी। इसके साथ ही अगर स्वतंत्र भारत की बात करेंगे तो स्वतंत्र भारत की यह सातवें नंबर की जनगणना का आयोजन किया गया था। ठीक है, इसके साथ ही जनगणना का जो आयोजन है यह टेन इयर्स यानी कि दस वर्षों के गैप में यहाँ पर किया जाता है। ठीक है, दस वर्षों के अंतराल में जनगणना का आयोजन यहाँ पर किया जाता है। और ये भी याद रखिएगा कि 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में भी मनाया जाता है, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में भी मनाया जाता है। साथ ही अगर हम सबसे पहली बार बात करें, सबसे पहली बार भारत में जनगणना कब की गई थी, 1872 में की गई थी। लेकिन एक प्रॉपर तरीके से और सही अच्छे आंकड़ों के साथ में जो भारत की जनगणना हुई थी पहली बार, वह 1881 में यहाँ पर की गई थी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आप लोग बताएंगे कि भाई 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण भारत की जनसंख्या कितनी है, बताइए जी, बताएंगे। चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी। सबसे अच्छा है कि जीके में आप लोग अपना स्कोर बढ़ाना चाहते हैं तो अपने मॉक टेस्ट को, जिसमें आपको लोगों को लगता है जो भी टॉपिक आपका वीक है कि आप उसमें आंसर नहीं कर पा रहे हो या आपको नहीं पता कि ये क्वेश्चन कहाँ से आया है, तो फिर उस टॉपिक को पढ़िए। ठीक है, मॉक टेस्ट लगाने का मतलब ये नहीं है कि आप बस देख रहे हैं स्कोर कितना है। जिन क्वेश्चंस को आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो उन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, ये आप लोगों के मॉक टेस्ट का रिप्लाई होता है। ठीक है, चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे। जी बिल्कुल, क्या हो जाएगा, लगभग 833 मिलियन यहाँ पर रही है रूरल पॉपुलेशन। ठीक है, याद रखिएगा, जिसमें कि अगर हम बात करें भारत की तो भारत की लगभग 70% जो कि आबादी है सत्तर प्रतिशत जो कि आबादी है यह ग्रामीण एरिया से ही यहाँ पर बनती है, ठीक है, याद रखिएगा। बाकी अगर हम टोटल पॉपुलेशन की बात करें कि टोटल पॉपुलेशन कितनी रही थी भारत की 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग, तो 121 करोड़ की पॉपुलेशन रही थी, 121 करोड़, जिसमें कि अर्बन पॉपुलेशन 833 मिलियन, ग्रामीण यानी कि यहाँ पर रूरल पॉपुलेशन 833 मिलियन है। और अगर अर्बन पॉपुलेशन की बात करें यानी कि शहरी पॉपुलेशन की बात करें तो यह आपका 373 मिलियन यहाँ पर रही है, मिलियन यहाँ पर रही है। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करेंगे सभी। यहाँ पे क्या रहेगा आपका कि भाई राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का मुख्य कार्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया था, बताएंगे। इसकी जो लोकेशन है यह है कहाँ पर है, आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा चलिए बताएंगे। देखिए इसकी जो स्थापना है यह 1982 में यहाँ पर की गई थी, ठीक है। साथ ही यह जो संयंत्र था यह कब एक्टिव हुआ, उन्नीस सौ बानवे में, 1992 में यह यहाँ पर शुरू हुआ था, ठीक है। और इसकी अगर बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, विशाखापत्तनम, आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में इसे स्थापित किया गया था। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर, आंसर कीजिएगा सभी कि शिव समुद्रम भारत की निम्नलिखित में से किस नदी द्वारा निर्मित झरना है, बताएंगे। चलिए यह किस नदी से बनने वाला झरना है ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा, शिव समुद्रम। इसकी अगर बात कर लेते हैं लोकेशन कहाँ पर है, तो यह आ जाती है कर्नाटक राज्य में और यह कावेरी नदी से बनता है। इसके साथ ही कुछ वाटरफॉल की बात करें जैसे कि कुच्चिकल, क्या हो जाएगा, कुच्चिकल वाटरफॉल की बात करें, जलप्रपात की बात करें तो भाई यह किससे बनता है, यह बनता है किससे, यह बनता है वरही नदी से, वरही नदी से यह बनता है, ठीक है। इसके साथ ही जोग वाटरफॉल की बात कर लें, जोग जलप्रपात, जोग जलप्रपात की बात करें तो यह शरावती नदी से बनता है, शरावती नदी से यह बनता है, ठीक है। इसके साथ ही तीसरे नंबर पर जो है यहाँ पर धुआंधार जलप्रपात के बारे में भी याद रखना, धुआंधार जो कि नर्मदा नदी पर बनता है, यह मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी से बनता है, ठीक है। चलिए आगे के क्वेश्चन पर आ जाते हैं। द नेक्स्ट भाई यहाँ पे आप लोग आंसर करेंगे क्या हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किस द्वीप का प्राचीन नाम सैंडविच द्वीप हुआ करता था, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। किस आइलैंड का जो कि नाम है यह है सैंडविच आइलैंड यहाँ पर हुआ करता था, ये आप लोगों ने आंसर करके यहाँ पे बताना है। बताएंगे क्या हो जाएगा, चलिए चलिए बताएंगे आंसर करिए क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए इसकी अगर बात कर लेते हैं तो सैंडविच जो कि है यह हवाई द्वीप यानी कि हवाई आइलैंड को यहाँ पर कहा जाता था। इसकी लोकेशन की बात करेंगे तो इसकी जो लोकेशन है यह पैसिफिक ओशन में यहाँ पर आती है, ठीक है। बाकी जो आइलैंड कंट्री होती है ऐसा नहीं है उसमें छोटे और बड़े सभी तरह के आइलैंड होते हैं। तो इसमें आठ लार्जेस्ट आइलैंड है, आठ लार्जेस्ट आइलैंड है जो जो कि एक तरह से रहने के काबिल है। इसके साथ ही ये जो आठ आइलैंड है ये वोल्केनो आइलैंड के लिए यहाँ पर जाने जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं। यहाँ पे द नेक्स्ट आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा कि भाई एस्किमो किस भौगोलिक क्षेत्र से यहाँ पर संबंधित है। आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा बताइए। एस्किमो की अगर हम बात कर लेते हैं तो भाई यह किस क्षेत्र से यहाँ पर संबंधित है। चलिए एस्किमो, चलिए इनकी बात कर लेते हैं तो एस्किमो कहा जाता है जो कि यहाँ पर सर्क पोलो, क्या हो जाएगा, सर्क पोलर लोग होते हैं। सर्क पोलर लोग इट मीन्स जैसे कि ये हमारी पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी में यहाँ पे आपने देखा है कि यहाँ पर ये आ जाता है आप लोगों का नीचे वाला अंटार्कटिका, अंटार्कटिक जो कि नॉर्थ पोल पर है ये पोल, और ये है आप लोग सॉरी ये है आपका नॉर्थ पोल और ये है आप लोगों का साउथ पोल, दक्षिण पोल। तो यहाँ पर है आर्कटिक, ठीक है। तो आर्कटिक आर्कटिक सर्कल के पास जैसे कि रशिया वाला एरिया आता है या फिर यहाँ पर ग्रीनलैंड आता है या फिर यहाँ पर नॉर्थ नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट आता है, ठीक है। रूस के पूर्वी जैसे कि साइबेरिया लोग हुए, Alaska, United States of America के अलास्का में रहने वाले लोग हुए, कनाडा एंड ग्रीनलैंड में रहने वाले लोग यहाँ पर हुए। तो इन एरियाज में जो लोग रहते हैं उन्हें सर्क पोलर कहा जाता है, ठीक है, जिन्हें कि एस्किमो के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपके पोलर रीजन में यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा, पोलर रीजन में जो कि है यह यहाँ पर पाए जाते हैं। क्लियर है। चलिए सो भाई ये आप लोगों का आज का यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे रहा है। बाकी अपनी जो लाइव क्लास यहाँ पर रहेगी वो रहेगी हमारी ट्यूसडे से, है ना, लेकिन संडे और मंडे दोनों ही दिन आपकी क्लास रहेगी। जैसे कि कल संडे की बात कर लेती हूँ तो कल मैंने आप लोगों के लिए कुछ बैंक, कुछ बैंक्स एंड उनके हेडक्वार्टर का एक सेशन रखा है, उनके हेडक्वार्टर्स उनके हेडक्वार्टर्स का एक सेशन रखा है, तो उसको कवर कर लीजिएगा।
कोई बात नहीं बजीत, नई चीज़ें भी सीखनी चाहिए ना, अच्छा लगेगा ना आपको भी कि आपको नई चीज़ें पता चल रही हैं। भले ही आप सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन ना कर पाओ, लेकिन कुछ क्वेश्चंस जब नए होते हैं तो अच्छा लगता है। आ, आज टू पी एम नहीं रहा था एक्चुअली धर्मवीर, कभी कभी छोटे छोटे मैं आप लोगों को स्पेशल session करा देती हूँ किसी भी टाइम पर, दो बजे हुआ या फिर अदर टाइम पे हुआ तो वो आपके लिए रहते हैं। लेके आओ मैं। ओके आशुतोष, मैं आप लोगों के लिए ना चिंता मत कीजिए, स्पेशली यूपी जीके के लिए भी मैं क्वेश्चंस इंक्लूड करूंगी। प्रशांत, आप नौ बजे सर की क्लास सर्च कर लीजिएगा जो कि स्पेशली यूपी जीके के लिए चलती है, उसको कवर कर लीजिएगा। बाकी ऑफकोर्स मैं यूपी जीके के भी क्वेश्चंस वैसे इंक्लूड करती हूँ और आपके लिए यूपी जीके के ना स्पेशल session ही लेकर के मैं आ जाऊंगी, ठीक है। और एक बात आप लोग को बताऊं, यूपी जीके के इतने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, आपके सिर्फ दो से तीन क्वेश्चन या मैक्सिमम आपके चार के आसपास ही क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे। बाकी जो आपके क्वेश्चंस रहेंगे चार से पांच क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पर ले लीजिए। बाकी मैक्सिमम जो क्वेश्चंस है वो जनरली आपके जीके जीए के रहेंगे। स्टैटिक जीके से सबसे ज़्यादा आपके क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। और स्टैटिक जीके के लिए मैंने अपनी क्लास शुरू की है ग्यारह बजे वाली, आप सभी ग्यारह बजे वाली क्लास भी ज्वाइन कर लिया करो, क्योंकि एएलपी में और आरपीएफ में रेलवे में सबसे ज़्यादा स्टैटिक जीके पूछा जाता है, वो भी करंट बेस्ड, जैसे कि एक्सरसाइज हो गई, अपॉइंटमेंट हो गई, कोई प्लेस है न्यूज़ में है, जीआई टैग हो गया, वो सभी चीज़ें। तो आप लोग ग्यारह बजे उस session को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज की पीडीएफ, ये वाले तो पीडीएफ मैं आप लोगों को प्रोवाइड नहीं करा पाऊंगी, लेकिन जो है आप लोग यहाँ पर पीडीएफ को ज्वाइन कर सकते हैं। बता देती हूँ मैं आप लोगों को क्लास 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 की पीडीएफ। चलिए ग्यारह बजे वाली क्लास की पीडीएफ मैं आप लोगों को दे चुकी हूँ, ये रहा। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, ग्यारह बजे वाली पीडीएफ मैंने आप लोगों को दी हुई है, ठीक है। सभी के सभी ग्यारह बजे वाले क्लास को भी ज्वाइन कर लिया करो और पीडीएफ आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी। इसके साथ ही भाई आप सभी जो कि है यहाँ पर अपने सब्सक्रिप्शन के बारे में भी याद रखिएगा कि आप लोग मेरे कोड को यूज़ करते हुए, जो कि है एस ओ टी वाई, ये मेरा कोड है मेरे नाम के साथ में, यानी कि Sonam tyagi कोड को यूज़ करते हुए मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ में आप लोग अपने सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन कर सकते हैं। अकित बिल्कुल स्टार्टिंग के सिक्स मंथ मैंने उसमें कवर कराए हुए हैं, session को कवर कर लीजिएगा। मैं कहूँगी कि आप लोग ना पढ़ने पर फोकस कीजिए, ठीक है। तो इसमें फिजिकल नोट्स भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएंगे and full length test series और बाकी जो भी यहाँ पर प्लस की चीज़ें हैं वो सभी आइकॉनिक में आप लोगों को यहाँ पर मिल जाती हैं। साथ ही आप लोग यहाँ पर SSC मैथमेटिक्स की बुक ले सकते हैं रामो सर की, जो कि स्कैन करके आप लोग यहाँ पर ऑर्डर कर सकते हैं। SSC सीएचएसएल के लिए आप लोगों का लक्ष्य बैच शुरू हो चुका है और ऑल इंडिया रैंकर बैच भी आप लोग का सीजीएल के लिए शुरू हो चुका है। तो अपने सब्सक्रिप्शन के बाद आप लोग इन सभी एग्जाम्स की तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए ठीक है, मैं आप लोगों को ये वाली पीडीएफ भी, चलिए थोड़ी सी मेहनत करनी होगी, ये वाली पीडीएफ भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगी। इस टेलीग्राम चैनल को स्कैन कर लेना, जो नॉर्मल कैमरा है ना, अपना नेट ऑन करना या आपका फ़ोन वाईफाई से कनेक्टेड है, सो उसमें जो नॉर्मल कैमरा है ना, कैमरे को आप लोग जो है कैमरे को जब ऑन करोगे तो उसके पास में एक छोटा सा स्पेशल कैमरे का आइकन सा बना होगा, उस आइकन पर क्लिक करना, देन उससे फिर इसको स्कैन कर लेना, उस कैमरे को ऑन करके इसको दिखा दीजिएगा तो ये स्कैन होकर के एक लिंक आएगा, उस लिंक पर क्लिक कर देना तो आप टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाएंगे और फिर उसको फॉलो कर लीजिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। अजीत सर की अभी सात बजे की क्लास है तो बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए तो फिलहाल इस session को हम लोग यहाँ तक रख सकते हैं एएलपी के लिए, बल्कि मैं तो कहूँगी स्टैटिक जीके के लिए ही कवर करने के लिए आप सभी सात आप सभी सुबह ग्यारह बजे की क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा और शाम को छोटा सा ही session रहेगा उसको भी कवर कर लीजिएगा। चलिए फिलहाल इस session को यहाँ तक ही रखते हैं, मिलते हैं अब अपनी क्लास में हम लोग जल्दी ही live. So thank you students and जय हिंद, जय भारत।